बॉलिवूड एक्ट्रिस प्रियंका चोपड़ा हाल ही में पती निक जॉनस के साथ लॉस एंजलिस के टैपल सेंटर में आयोजित ग्रैमी इवेंट में गई थी जहां उन्होंने डीप क्लिविज ड्रेस पहन कर अपने लिए मुसीबत खड़ी कर ली प्रियंका की स्रीव लिंग ड्रेस को लेकर ट्रोलर्स ने उनकी क्लास लगाई दरसल अवार्ड शो में प्रियंका ने राल्फ एंड रूसो द्वारे डिजाइन कस्टम मेड ड्रेट्रो गाउन पहना था जिसमें उनके क्लीविज के साथ बैली बटन भी दिख रहा था वही सोशल मीडिया पर उनके एक तस्वीर भी काफी वाइरल हो रही है जिसमें वो जे सिस्टर्स के साथ नजर आ रही है इस तस्वीर में उनके बैली रोल्स भी नजर आ रही है गौरतलब है कि प्रियंका को ट्रोल करने की शुरुआत डिजाइनर वेंडल रोड्रिक ने ह के बाद फिर से इस फैशन डिजाइनर ने अपना कॉमेंट किया कई लोगों ने रोड्रिक्स को प्रियंका की बॉडी शेमिंग के लिए ट्रोल किया फिर क्या था इस रीवलिंग ड्रेस के लिए ट्रोलर्स ने भी जम कर कॉमेंट्स किये इन तमाम कॉमेंट्स पर प्रियंका चाहती तो इस तस्वीर में पर्स के साथ अपने पेट को छिपा भी सकती थी लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया बलकि बिना किसी शर्म के बैली रोल्स फ्लॉंट किया सुचितरा कृष्ण मूर्ती ने लिखा यही वो बात है जो उन्हें वो रॉक स्टार बनाती है जो वो आज है उनका कॉन्फिडेंस और वो इंस्पिरेशन जो वो दूसरों को देती है तुम आगे बढ़ो और बढ़ती रहो मैं कभी किसी महिला की फैन नहीं रही हूँ मग पर तुम्हारी सस्वीर ने मुझे तुम्हारा फैन बना दिया आगे उन्होंने लिखा दुनिया में सबसे ज़्यादर प्रकाशित होने वाली इस इवेंट में प्रियंका की यह तस्वीरे सामने आना लिब्रलाइजेशन को दिखाता है यह दिखाता है कि किस तरह महिलाओ पुर्षों के विचारों को गुलाम होना पड़ा है इसलिए प्रिय पुर्षों हम ही वास्तविक महिलाए हैं भई सुचित्रा की इस बात ने तो सभी ट्रोलर्स की बोलती बंद कर दी मगर प्रियंका का ट्रोलर्स पर जवाब आया प्रियंका ने अपने इंस्टरग्राम पर एक पोस्ट शियर कर ट्रोलर्स की बोलती ही बंद कर दी पोस्ट में उन्हों ने लिखा ये मायने रखता है आगे प्रियंका लिखती हैं मुझे जो प्यार मिला है उसके लिए आभारी हूँ जो प्यार नहीं मिला उसके लिए भी आभारी रहूंगी ये जिन्दगी एक अनमोल तोफा है अगर देखा जाए तो प्रियंका ने अपने इस पोस्ट से उन सभी ट्रो झाल झाल